हाँ जी बच्चा party, so shall we start? चलिए, सो मैं विपिन एक बार फिर आपके सामने और आज मैं लेकर आया हूँ lecture number 79 on SmartRead vocab. As always आज के इस लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूँ SmartRead ड्रिल नंबर 79 में जो पैसेज हमने आपके लिए पिक किया है इंग्लिश लैंग्वेज का, उसके difficult, complex, important words, phrases, idioms या फिर फ्रेजल वर्ब्स को। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला वर्ड है हमारे सामने फर्मेंट। रेफरेंस क्या लिखा है? These laws were enacted during a period of intellectual ferment and reform. एक वर्ड और मिला यहाँ पे, इनैक्ट, इनैक्टेड पास्ट फॉर्म है, सॉरी पास्ट पार्टिसिपल है क्योंकि वर के बाद यूज़ हो रहा है, पैसिव फॉर्म है तो थर्ड फॉर्म यूज़ हो रही है, we three. Enact का मतलब होता है कोई कानून बनाना, क्लियर है। अभी हम बात कर रहे थे फर्मेंट की। फर्मेंट अगर हम बात करें नॉर्मली तो फर्मेंटेशन आपने सुना होगा, जब दूध से दही बनता है, यानी जब उसमें केमिकल चेंजेस होते हैं और फिर जब वो दही बनता है तो हम बोलते हैं उसका फर्मेंटेशन हो गया, फर्मेंट हो गया दूध। यहाँ पे जो कॉन्टेक्स्ट है आप देखें, फर्मेंट किसके कॉन्टेक्स्ट में आ रहा है? इंटेलेक्चुअल फर्मेंट, यानी कि नाउन है, नाउन से पहले एक वर्ड आ रहा है इंटेलेक्चुअल, यानी एडजेक्टिव है इंटेलेक्चुअल। सो फर्मेंट का यहाँ पे क्या मीनिंग है उसको पढ़ते हैं, agitation and excitement among group of people typically concerning major change. हमने एक वर्ड पढ़ा था पहले टर्मोइल, एक और वर्ड पढ़ा था हमने अपहीवल, यानी सामाजिक उथल पुथल या राजनीतिक उथल पुथल, जब लोग आ जाए सड़कों पे और प्रोटेस्ट कर रहे हों, आवाज़ उठा रहे हों गवर्नमेंट के खिलाफ और चाह रहे हों कि गवर्नमेंट बदल जाए, है ना, इस तरीके से जो भी सत्ता है वो बदल जाए या अधिकार मांग रहे हों, तो अपहीवल, टर्मोइल या फर्मेंट हमें देखने को मिलता है। ठीक है, सो I hope आपको समझ में आ गया हो। एक इमेज के साथ इसको डिस्कस करते हैं। अब ये किसी पर्टिकुलर uh, जगह की इमेज है जहाँ पे लोग सड़कों पे आए हुए हैं, बैनर्स दिखा रहे हैं और प्लेकार्ड्स दिखा रहे हैं और आवाज़ उठा रहे हैं सड़क पे आके। ठीक है, तो बेसिकली हमें यहाँ क्या देखने को मिल रहा है? लोगों का फर्मेंट, सोसाइटल फर्मेंट। ठीक है, पॉलिटिकल फर्मेंट भी हो सकता है, सोसाइटल फर्मेंट भी हो सकता है। चार और एग्जाम्पल्स हैं, पढ़ते हैं चारों को और देखते हैं कौन सा कॉन्टेक्चुअली या ग्रामेटिकली करेक्ट है और कौन सा नहीं। The political ferment in the country led to mass protest and demonstrations, बिल्कुल सही है। राजनीतिक उथल पुथल जो कंट्री में हुई उसने मास प्रोटेस्ट को बढ़ावा दिया, डेमोन्स्ट्रेशन को बढ़ावा दिया। The ferment in the streets was a clear sign of the people's dissatisfaction with the government. जो सड़कों पे हमें उथल पुथल देखने को मिल रही है वो एक क्लियर निशानी है कि गवर्नमेंट से डिससेटिस्फाइड है वहाँ के लोग, बिल्कुल सही है। The leaders tried to ferment the negotiations hoping for a peaceful resolution. अब ये कॉन्टेक्चुअली इनकरेक्ट है। अगर लीडर्स चाहते हैं कि पीसफुल रेजोल्यूशन की तरफ वो जाएं तो वो फर्मेंट नहीं करेंगे ना नेगोशिएशन को, सो ये कॉन्टेक्चुअली इनकरेक्ट है। The intellectual ferment during the Renaissance era gave rise to many revolutionary ideas. Renaissance, वो रेनेसेंस ईरा जब यानी पूरा समाज परिवर्तन के दौर से गुजर रहा हो। रेनेसेंस बेसिकली बोलते हैं, एक वर्ड होता है हिंदी में, बहुत अच्छा वर्ड होता है, अभी I am not able to recall, पर इसका मतलब होता है पूरी तरीके से परिवर्तन की तरफ जाना, ठीक है। पुनर्जागरण, हाँ मुझे याद आ गया एकदम से, पुनर्जागरण इसका मतलब होता है होता है दोबारा से आप जागृत हो जाएं, है ना, और सारा ढांचा बदल जाए, सारा समाज बदल जाए, जो पहले की मान्यताएं थीं, जो प्रथाएं थीं या जो सिस्टम था वो सब तहस नहस हो जाए और नया कुछ खड़ा हो बेटरमेंट के लिए, सो उसको बोलते हैं Renaissance. The intellectual ferment during the Renaissance era gave rise to many revolutionary ideas. बिल्कुल सही बात है। वैचारिक तौर पे वैचारिक तौर पे जो फर्मेंट हमें देखने को मिला रेनेसेंस एरा में, आ, उसने कई सारे रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ को जन्म दिया, ठीक है। सो ये सेंटेंस भी करेक्ट है और बहुत अच्छा सेंटेंस है। चलिए डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स। टर्मोइल ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अपहीवल, फ्यूरोरे, फ्यूरोरे या फिर अगर मैं इसमें से ई हटा दूं फ्यूरोर, तो ये एक जैसे मीनिंग होते हैं। एक सडन आउटबर्स्ट, यानी सडन आपके अंदर कोई गुस्सा है या कुछ विरोध की भावना है और आप सड़क पे आ जाएं और चिल्लाने लग जाएं या आप आवाज़ उठाएं अपनी, तो हम बोलते हैं फ्यूरोरे या फिर फ्यूरोर। क्लियर है। फ्रेंजी इसी तरीके की, नहीं दिमाग में उथल पुथल है और आप उसको शोकेस कर रहे हैं प्रोटेस्ट के माध्यम से। फ्रेंजी, पीपल कैसे थे, लोग कैसे थे, फ्रेंजीड। क्लियर है। सो ये सारे सिनोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो काम, शांत, पीस, ट्रैंक्विलिटी शांति, सेरेनिटी अगेन शांति। सो ये सारे एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे इसके फर्मेंट के। चलिए next word is mores. Mores reference क्या लिखा है? It has stood the test of time, evolving as social mores and societal demands required. Okay, meaning the essential or characteristic customs and conventions of a society or community, यानी कि ज़रूरी कैरेक्टरिस्टिक कस्टम्स, जो मान्यताएं, जो रीति रिवाज फॉलो किए जा रहे हैं किसी पर्टिकुलर सोसाइटी में या कम्युनिटी को, उनको हम बोलते हैं मोरेज। चलिए एग्जाम्पल से डिस्कस करते हैं। Touching elders feet, it is considered a sign of respect in Indian culture, specially towards parents, grandparents and teachers. हमारे यहाँ यानी कि हम हिंदुस्तानियों में कल्चर है एक, हम मोरेज जो फॉलो करते हैं उसमें से एक है कि हम बड़ों के पैर छू के आशीर्वाद लेते हैं, ठीक है। Arranged marriages. Although modern society has seen a shift towards love marriages, arranged marriages remain a strong tradition in many Indian families. Arranged marriage marriages का जो कॉन्सेप्ट है, आप यहाँ साउथ एशियन कंट्रीज़ में ज़्यादा देखने को मिलता है आपको, यूरोपियन या आप अगर आ, आ, जो नॉर्थ अमेरिका है, इवन साउथ अमेरिका है, वहाँ पे देखने को आप सोचें, या आप अफ्रीका में देखें तो वहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अरेंज मैरिजेस का जो कॉन्सेप्ट है, जो मोरेज हैं, वो कहाँ फॉलो किए जाते हैं, वो इंडियन और पाकिस्तान और अपने अफगानिस्तान ऐसी जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं उनमें फॉलो किए जाते हैं।
Fasting during, during festivals. Practices like fasting or on religious occasions such as Navratri, Karwa Chauth or Ramzan are part of traditional customs followed by many. जो फास्ट रखने की एक रीति है, रिवाज है, वो आपको देखने को मिलती है अलग-अलग तरीके से नवरात्रि में, करवा चौथ में और रमज़ान में लोग फॉलो करते हैं उसको। सो ये भी एक तरीके का क्या है, mores. Dress code, wearing traditional clothing like saris for women and kurta pajamas for men, especially during festivals or family gatherings, is a common societal norm in many parts of India. So again, it's kind of mores. ठीक है, चलिए चार सेंटेंसेस हैं हमारे सामने, देखते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत। They stood for the preservation of the mores that had guided their forebears for generations. मतलब जो भी लोग हैं, अ, जिनकी बात हो रही है सेंटेंस में, वो मोरेज के प्रिजर्वेशन के लिए खड़े रहे। अब मोरेज जिन्होंने, अ, उनके पूर्वजों को पीढ़ियों दर पीढ़ियों गाइड किया, फोरबेयर्स यानी कि पूर्वज। सो सेंटेंस बिल्कुल सही है। As a sociologist she studied the mores and customs of ancient civilization, बिल्कुल सही है। एक सोशियोलॉजिस्ट के तौर पे उन्होंने, अ, एंशिएंट सिविलाइजेशंस के कस्टम्स और रीति रिवाजों को अध्य-, का अध्ययन किया, बिल्कुल सही। Mores unlike laws are not legally enforced but are still culturally binding, ये भी बिल्कुल सही है। लीगली एनफोर्स तो नहीं होते ना, यानी कि कोई रीति रिवाज आपको मानना है उसके लिए कोई आपको कानून के तहत फोर्स नहीं करता, पर कैसे हैं, कैसे होते हैं, कल्चरली बाइंडिंग, यानी, आ, कल्चर के तौर पे ये आपको बांध के रखते हैं कि हाँ हमें इनको फॉलो करना है। The company's strict mores regarding punctuality, अब कंपनी के कॉन्टेक्स्ट में मोरेज का कोई सेंस नहीं बनता ना, रीति रिवाज कंपनी के कॉन्टेक्स्ट में नहीं आएगा। सो ये सेंटेंस हमारा कॉन्टेक्चुअली गलत है। सो आई होप आपको समझ में आ गया हो मोरेज का मीनिंग एंड कॉन्टेक्स्ट। सिनोनिम्स की बात करें तो कस्टम्स, कन्वेंशंस, ट्रेडिशंस, प्रैक्टिसेस, ये सारे एक जैसे मीनिंग में। एंटोनिम्स की बात करें तो अनकन्वेंशनल, अनकन्वेंशनलिटीज, डिविएशंस, यानी कि आप जो चीज़ें हैं एग्जिस्टेंस जिनकी है उनसे आप दूसरी तरफ जा रहे हैं, डिविएट कर रहे हैं। इरेगुलरिटीज, रेगुलरिटीज, जो चीज़ लगातार जैसी है वैसी चली आ रही है, और इरेगुलरिटीज यानी वहाँ पे बदलाव आपको देखने को मिल रहा है। तो एक सेंस में इरेगुलरिटीज भी एंटोनिम कंसीडर किया जा सकता है। चलिए next word is complainant. Complainant में ही छुपा है कंप्लेन। कंप्लेन में आप, आपने ए एन टी ऐड कर दिया, सो कंप्लेनेंट यानी कि जो शिकायत करने वाला है, शिकायत करता। रेफरेंस पढ़ते हैं। Complainants struggle in courts to ascertain whether intimidating emails fall within the framework of section 354 and 509 of the IPC. Intimidating, धमकाने वाला, और ईमेल से पहले आ रहा है यानी कि एडजेक्टिव है, धमकाने वाले ईमेल्स। ओके, हम बात कर रहे थे कंप्लेनेंट की, बहुत ईजी वर्ड है। मीनिंग क्या है? The party who makes the complaint generally in a legal action और प्रोसीडिंग। यानी कंप्लेनेंट का जो कॉन्टेक्स्ट हम देखने को मिलता है वो कहाँ पे देखने को मिलेगा? लीगल एक्शन के कॉन्टेक्स्ट में या प्रोसीडिंग के कॉन्टेक्स्ट में। ठीक है, शिकायतकर्ता, कोर्ट में जिसने शिकायत की उसको हम बोलेंगे complainant. Example, consumer grievances. The complainant alleged that the washing machine purchased from the retailer was faulty and sought compensation from the manufacturer. अब शिकायतकर्ता कंप्लेन कर रहे हैं कि वॉशिंग मशीन जो उन्होंने खरीदी रिटेलर से वो फॉल्टी थी और अब उन्हें कॉम्पनसेशन चाहिए मैन्युफैक्चरर से। बिल्कुल सही है। Property dispute. The complainant approached the court claiming the neighbour had encroached on their property. कोई व्यक्ति हैं, कंप्लेनेंट हैं, वो कोर्ट में गए अपनी शिकायत लेके कि उनके पड़ोसी ने उनकी ज़मीन हथिया ली है, उस पर अतिक्रमण कर लिया है, एनक्रोच्ड ऑन। ठीक है। Criminal cases. The complainant lodged a police complaint after discovering that his wallet was stolen in a crowded market. अब कोई व्यक्ति है जिनका पर्स चोरी हो गया, जेब कतरे ने उसको निकाल लिया उनकी जेब में से, सो वो पुलिस गए अपने स्टेशन और कंप्लेंट वहाँ पे करके आए हैं, उन्होंने एक कंप्लेंट लॉन्च की, सो शिकायत करता। सो ये तीनों कॉन्टेक्स्ट सही है बिल्कुल। और चार सेंटेंसेस हैं, देखते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत। The complainant filed a formal lawsuit against the corporation for breach of contract. अब जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ उसमें कुछ गड़बड़ हुई, यानी कि एक पार्टी ने उसे नहीं माना, तो कंप्लेनेंट ने एक फॉर्मल लॉसूट फाइल कर दिया उनके खिलाफ, कंपनी के खिलाफ। ठीक है। द जज asked the complainant to provide more evidence to support the claim. जज ने कहा भैया और गवाह या और सबूत लेकर आइए। बिल्कुल सही है। After hearing the testimony the jury decided in favour of the complainant. गवाहों को सुन के, यानी गवाह जो भी मिले या सबूत जो भी मिले उसको सुनने के बाद जजेस के समूह ने डिसाइड किया कि वो फैसला कंप्लेनेंट के हक में दे। बिल्कुल सही है। The complainant eagerly awaited for the approval of his partner to finalise the deal. ये कुछ समझ में नहीं आ रहा। The complainant eagerly awaited for the approval of his partner to finalise the deal. Doesn't make any sense. कोई कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे क्लियर नहीं है, ये सेंटेंस गलत है। चलिए डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स। प्लेंटिफ शिकायतकर्ता और एक्यूजर दोनों एक जैसे हैं। जो अक्यूज कर रहा है किसी के ऊपर आरोप लगा रहा है, डिफेंडेंट बचाव करता, एक्यूज्ड जिसके ऊपर आप कोई आरोप लगा रहे हैं, रिस्पोंडेंट उधर से कोई आरोप लगा रहा है, इधर से आप जवाब दे रहे हैं, रिस्पोंडेंट। सो आई होप आपको समझ में आ गया हो कंप्लेंट का context and meaning. Next word is invoke. Reference the power to invoke these provisions is with local police officers across thousands of police stations, meaning cite or appeal to something in support of an argument. यानी साइट यानी उच्चारण करना या बोलना या अपील करना, किस चीज़ के लिए, अपने किसी आर्ग्यूमेंट के सपोर्ट के लिए किसी बात का उल्लेख करना। सीधा सीधा ऐसे समझिए इसको। मान लीजिए आपको अपनी बात, अपनी आर्ग्यूमेंट में आ, कुछ वैलिड रीजंस जोड़ने हैं, कुछ वैलिड फैक्ट्स जोड़ने हैं, तो जो भी फैक्ट्स आप लेकर आएंगे वो आप इन्वोक करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे Supreme Court's decision on triple talaq. In the landmark ruling against triple talaq, the Supreme Court invoked the principles of gender equality and constitutional rights to justify the decision. जब ट्रिपल तलाक की बात हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई ये इसलिए सही है क्योंकि हमें ओवरऑल जेंडर इक्वालिटी देखनी है, हमें देखना है कि औरतों के खिलाफ अत्याचार ना हो, कि बस यूं ही किसी हस्बैंड के मन में आया, विमसिकल होके सन सनक चढ़ गई, उसको बोल दिया उसने तलाक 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 और बस आप नलीफाई कर दें शादी को, ऐसा नहीं हो सकता। सो so, यहाँ पे जेंडर इक्वालिटी और constitutional rights to justify the decision, यानी कि uh, जो डिसीजन लिया कोर्ट ने उसको जस्टिफाई करने के लिए क्या कोट किया, जेंडर इक्वालिटी को कोट किया और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को कोट किया, यानी इनको इन्वोक किया, इनका उल्लेख किया कि देखिए इस कारण से ये डिसीजन सही है। Article 370 revocation. During the revocation of Article 370, the government invoked the need for national integration and development in Jammu and Kashmir as a primary justification. जब आर्टिकल 370 को नलीफाई करने की बात हो रही थी तो गवर्नमेंट ने क्या वहाँ पे इन्वोक किया, उन्होंने इन्वोक किया नेशनल इंटीग्रेशन को, यानी कि हम पहले जम्मू एंड कश्मीर को एक स्पेशल स्टेट का दर्जा दे रहे थे, तो गवर्नमेंट ने बोला नहीं, इसके कारण से यहाँ पर डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है और जम्मू एंड कश्मीर में हमें ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही, हमें वहाँ पे प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है, क्योंकि हर बार हम जो भी डिसीजन लेना चाहते हैं, क्योंकि वो एक स्पेशल स्टेट पहले था तो वो डिसीजन वहाँ की गवर्नमेंट के परमिशन के बिना आप वहाँ पे इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। तो इसीलिए जब रिवोकेशन दिया तो गवर्नमेंट ने बोला कि हम नेशनल इंटीग्रेशन, यानी कि पूरे जो हमारे आ, क्या बोलते हैं कि जो कंट्री की इंटीग्रेशन है, एकता, उसको बनाने के लिए और जम्मू एंड कश्मीर में हमें डेवलपमेंट करना है, इसके लिए हम चाहते हैं कि आर्टिकल 370 रिवोक किया जाए, और उसमें ये प्राइमरी जस्टिफिकेशन उन्होंने दिया, यानी इन दोनों को इन्वोक किया, किनको, नेशनल इंटीग्रेशन को और need for the development in Jammu and Kashmir, इन दोनों पॉइंट्स को इन्वोक किया, इनका उल्लेख किया। क्लियर है? चलिए और एग्जांपल्स पढ़ते हैं। In his speech he invoked the spirit of unity to inspire the audience. उन्होंने अपनी स्पीच में इन्वोक किया स्पिरिट ऑफ यूनिटी को, अपनी जो ऑडियंस है उनको इंस्पायर करने के लिए। इन्वोक का हिंदी में मतलब होता है आवाहन करना, है ना, एक अगर हम वर्ड देखें आवाहन करना, ठीक है। सो ये सही है बिल्कुल। The historian invoked a range of sources to validate his thesis. कोई हिस्टोरियन है वो अपनी थीसिस को वैलिडेट करने के लिए, सही साबित करने के लिए क्या करते हैं, कई सारे सोर्सेज को इन्वोक करते हैं, कई सारे सोर्सेज को वहाँ पे वो का उल्लेख करते हैं और बताते हैं कि देखो ये जो मैंने लिखा है वो इन इन चीज़ों पे बेस्ड है।
She decided to invoke a particular clause in the contract to nullify the agreement. कोई व्यक्ति हैं, कोई लड़की हैं, कोई लेडी हैं, वो एक पर्टिकुलर क्लॉज को इन्वोक करती हैं जो भी अग्रीमेंट है उसको नलीफाई करने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि अग्रीमेंट होता है दो लोगों के बीच में कि जब तक आप इस कंट्री में हैं तब तक तो मैं आपकी बिजनेस पार्टनर हूँ, जिस दिन आप इस कंट्री से बाहर गए तो हमारी जो बिजनेस पार्टनरशिप है वो ख़त्म हो जाएगी। मान लीजिए कि जो पार्टनर है वो गलती से चला जाए तो उन्होंने वो बिजनेस पार्टनरशिप उसी दिन से ख़त्म मानी, तो अब वो बोलेंगे आके अरे यार मैं तो केवल एक टूर पे ही तो गया था, इसमें क्या हो गया। तो वो फिर क्या इन्वोक करेंगे, देखो ये लिखा था ना अग्रीमेंट में, कॉन्ट्रैक्ट में, कि जिस दिन आप जाओगे उस दिन ये पार्टनरशिप नलीफाई हो जाएगी। अब वैसे तो ये सुनने में लॉजिकल है, पर किसी को अगर कोई बात पकड़नी है तो उन्होंने पकड़ ली कि देखो अग्रीमेंट में लिखा था, देखो अग्रीमेंट में लिखा था। सो इन्वोक क्या किया, वो एक सेंटेंस जो अग्रीमेंट में लिखा था और उसके नीचे उनके पार्टनर के सिग्नेचर, ठीक है। सो ये सेंटेंस भी सही है। The manager invoked company policy to justify the layoffs. अब कंपनी पॉलिसी के तहत मैनेजर ने भी अपने डिसीजन को जस्टिफाई कर दिया कि देखो तो कंपनी पॉलिसी पॉलिसी में लिखा हुआ है कि आप अगर इतना इतनी प्रोडक्टिविटी नहीं देंगे तो आपको हम निकाल सकते हैं। तो ये भी सही है sentence. So all sentences are correct. हाँ जी बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिनोनिम्स, साइट, उल्लेख करना, अपील, ड्यूस, ये सब एक जैसे हैं मीनिंग में, यानी कि आप किसी बात को लेकर आ रहे हैं अपने आर्ग्यूमेंट में जस्टिफाई करने के लिए। क्लियर। एंटोनिम्स, रिवोक यानी ख़त्म करना, डिसमिस अगेन आप सामने वाली बात को नकार रहे हैं ना, ऐसा नहीं है। एक तरफ आप आर्ग्यूमेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए कुछ यूज़ कर रहे हैं, उधर आप डिसमिस कर रहे हैं। सो एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जा सकते हैं। Next word is extraneous. Reference misuse for extraneous reasons is well known to the judicial system. Okay, meaning irrelevant और unrelated to the subject being dealt with, यानी कि जो भी जो भी बात हो रही है उसमें कोई चीज़ इररेलेवेंट हो या अनरिलेटेड हो, यानी कोई रिलेशन ना हो, तो हम बोलते हैं कि वो एक्सट्रेनियस है। Example, parliamentary debates. The speaker asked the member to refrain from making extraneous remarks about party politics during the debate on agricultural reforms. अब एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स में डिबेट हो रहा है और जो ऑपोजिशन वाले हैं वो पता नहीं कहीं का कहीं जाके कोई टॉपिक ले आएँ और मेन टॉपिक से डाइवर्ट होके बहस उस पर होने लग जाए, है ना। मान लीजिए बहस हो रही है इस पे, किस पे, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स पे, और अचानक से कोई बोलते कि मोदी जी क्या समझेंगे किसी के दर्द को, उन्होंने तो शादी ही नहीं की है, तो ये क्या हो गया, एक्सट्रेनियस हो गया ना, ऐसा टॉपिक लेके आ गए। और फिर सामने से कोई बोल दे पार्टी से कि राहुल गांधी क्या समझेंगे, वो तो पप्पू हैं या जो भी उनको बोला जाता है, तो अगेन ये क्या हो गया, एक्सट्रेनियस हो गया। सो ऐसे रिमार्क्स एक्सट्रेनियस होते हैं जो इररेलेवेंट होते हैं, हाँ, जो टॉपिक से भटका दें आपको। सेंटेंस सही है।
Budget allocation. The Finance Committee rejected the extraneous proposal to fund tourism projects under the Health Ministry's budget. अब फाइनेंस कमेटी ने जो प्रपोजल दिया टूरिज्म प्रोजेक्ट्स को फंड करने का, उस प्रपोजल में क्या था कि हेल्थ मिनिस्ट्री का जो बजट है वहाँ से आप बजट को थोड़ा सा कट करके हमें दे दीजिए। तो अगेन ये कैसा प्रपोजल है? एक्सट्रेनियस प्रपोजल, यानी इररिलेवेंट, कोई मतलब नहीं है। School curriculum, the education board advised teachers to remove extraneous topics from the curriculum to help students focus on the core topics required for exam. अब जो एजुकेशन बोर्ड है उसने एडवाइस किया टीचर्स को कि भाई स्कूल्स में जो टॉपिक्स कोर हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, उन पे फोकस रखिए, एक्सट्रेनियस टॉपिक्स को आप करिकुलम से निकाल दीजिए। सो इररेलेवेंट टॉपिक्स को आप निकाल दीजिए, ये भी सही है। और सेंटेंसेस हमारे सामने पढ़ते हैं इनको। The editor removed all extraneous details to streamline the article. कई सारे इररेलेवेंट डिटेल्स हटा दिए स्टोरी में से, आर्टिकल में से एडिटर ने, बिल्कुल सही है। The extraneous decor in the room added a luxurious touch to the overall ambience and elevated the beauty. अगर एक्सट्रेनियस डेकोर है तो वो ब्यूटी को और इन्हांस कैसे करेगा, है ना? जो इररेलेवेंट डेकोर है वो इन्हांस कैसे करेगा, गलत है। डेकोर डेकोरेशन से रिलेटेड चीज़ें। The teacher advise the students to focus on the key topics and ignore extraneous material, ये भी बिल्कुल सही है। की टॉपिक्स पे फोकस करिए, इरेलीवेंट चीज़ों को ना पढ़ें। He avoided talking about extraneous issues that had no bearing on the main discussion. उन्होंने जो बेकार के बेतुके टॉपिक्स थे या जो इश्यूज थे उनको अवॉइड कर दिया बातचीत में, जो भी डिस्कशन चल रहा था, ये भी सही है। सो आई होप आपको समझ में आ गया हो एक्सट्रेनियस का कॉन्टेक्स्ट एंड मीनिंग। सिनोनिम्स की बात करें तो इरेलीवेंट, सुपरफ्लुअस, रिडंडेंट, जिसकी आवश्यकता ना हो। एंटोनिम्स रेलेवेंट, एसेंशियल, क्रूशियल, यानी महत्वपूर्ण, ठीक है। चलिए दैट्स इट बच्चा पार्टी। अब आपको क्या करना है, do I need to say this once again? मैं कह देता हूँ फिर से, हर एक वर्ड पे बनाना है आपको अपना खुद का एक सेंटेंस, और सेंटेंसेस का जो ये आपको ग्रुप बने इसको ड्रॉप कर देना है एक सिंगल कमेंट के तौर पे इस वीडियो लेक्चर्स के लेक्चर के कमेंट्स सेक्शन में। अगर आप ऐसा करते हैं, बिलीव यू मी, सबसे ज़्यादा आप लर्न करते हैं, ठीक है। दूसरा, I am available on Telegram, this is my user name on Telegram. जिन भी बच्चों ने स्मार्ट रीड कोर्स परचेज कर लिया है पर किसी भी रीज़न से अभी तक हमारे Telegram ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट मेरे साथ शेयर करें और मैं शेयर करूंगा हमारे Telegram ग्रुप का लिंक आपके साथ। ग्रुप ज्वाइन करें because actual discussion and mentorship वहीं पर हो रही है। तीसरा, पूरा लेक्चर आपने देखा, लेक्चर नंबर 79। लेक्चर देखने के बाद आपको जाना है आपके डैशबोर्ड पे स्मार्ट रीड कोर्स के और अटेम्प्ट करनी है एक्सरसाइज स्मार्ट रीड नंबर 79। अटेम्प्ट करने के बाद आपको पिक करनी है आपकी आरसी स्पीड क्या रही इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज में और आपका आरसी लेवल क्या रहा। दोनों के स्क्रीनशॉट्स लेके एज यूजुअल ड्रॉप कर देने हैं हमारे प्राइवेट Telegram ग्रुप में, so that I can check, I can assess, I can gauge a performance and then I will be able to help you accordingly. मैं विपिन आपसे मिलता हूँ एक नए लेक्चर में कुछ नए वर्ड्स के साथ। Take care.